So good morning everyone and I welcome you all to Saurabh Pandey UPSC YouTube channel के अंदर। और आज भी हम लोग स्पीसीज स्पेशल के अंदर ये जो टॉपिक्स हैं इनको कवर करेंगे। बहुत ज़्यादा आप कह सकते हैं कि इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं। तो कल के सेशन में भी हम लोगों ने we have discussed और फर्दर हम we are going to discuss, मतलब कल भी सैटरडे को जो हमारी क्लास हुई थी दो स्पीसीज़ के बारे में हम लोगों ने डिस्कस किया था। तो ये कंटेंट क्या है कि अगर आप एक बार प्रिपेयर्ड है ना तो बहुत हेल्प करेगा। मैंने अभी जितने भी क्वेश्चंस 2018 के बाद से दिए हैं तो ऑलमोस्ट सारे देखे हैं, ऑलमोस्ट सारे के सारे क्वेश्चंस आपके हैंडल हो रहे हैं। ये सरकारी एक पीडीएफ है जहाँ से प्रश्न आपके स्पीसीज से रिलेटेड आए हैं, तो इसी पीडीएफ के माध्यम से मैं आप लोग के लिए कवर करवा रहा हूँ एंड बहुत हेल्पफुल रहेगा आप लोग के लिए। इसको अच्छे से कर लेना है क्योंकि कई बार सेपरेट सेशन नहीं बन पाता है, तो इसी में 5AM SERIES के अंदर क्योंकि prelims स्पेसिफिक सीरीज़ है ये, तो इसी में हम लोग चीज़ें कवर कर लेते हैं। तो देखो देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखोगे तो ये जो नेक्स्ट स्पीसीज हम देख रहे हैं that is India one horn rhinoceros. Scientific name याद नहीं रखना है एंड इसका common name great one horn rhinoceros भी बोलते हैं, गेंडा या गौर शब्द भी इसके लिए इस्तेमाल करते हैं। अब देखो इसमें क्या है कि इसका जो डायग्राम है ना वो आप लोग याद कर लो, थोड़ा सा मतलब एक माइंड में रहेगा ना तो इसका जो एक्सप्लेनेशन है वो इजीली आप लोग फिर समझ सकते हैं। ये कहा जाता है लार्जेस्ट टेरेस्ट्रियल मैमल है एलिफेंट के बाद। ये कॉमन सी पॉइंट है कि एलिफेंट बहुत बड़ा होता है, वो भी बच्चे को जन्म देता है। और जो राइनोसोरस है ये भी, या जो ग्रेट वन हॉर्न राइनोसोरस है वो भी बच्चे को जन्म देता है और एलिफेंट के बाद सेकंड सबसे बड़ा है। लेंथ इसका जो ऊपर आगे का है, जो फ्रॉम मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक की जो लेंथ है लगभग 3.9 मीटर तक जा सकती है, हाइट इतनी जा सकती है। लेंथ जो है हॉर्न वेरिस इतना है, वेट इतना है, मतलब ये थोड़ा बस जानकारी के लिए है, इसमें इतना कोई प्रश्न इस पर नहीं बनेगा। Then यहाँ पे इंडियन जो राइनो है इसमें वन डर्मल स्टाउट हॉर्न, मतलब ऊपरी हिस्से में हॉर्न आगे की तरफ आता है एंड हेड जो है बोट की शेप की तरह आपका होता है। तो ये कोट कलर ब्लैकिश ग्रे होता है, जो ब्लैकिश ग्रे कलर होता है जो इसके स्किन का आपका जो कलर है वो देखने को मिलता है। और जो हॉर्न है वो डिफेंसिव पर्पस के लिए यूज़ होता है। एंड ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है स्केलेटन, मतलब जैसे जो शरीर शरीर है हमारा, जैसे किसी भी जानवर का जो शरीर है उसके हड्डियों से जुड़ा नहीं होता है, तो इस वजह से वो कई बार निकल भी जाता है, लोग उसको निकालते भी हैं। डिस्ट्रीब्यूशन देखा जाए तो वेस्ट बंगाल आसाम के अंदर देखने को मिलता है। इंडो गैंगेटिक प्लेन्स में, बेस ऑफ हिमालयन रेंज में भी ये आपका पाया जाता है, बट अभी फ़िलहाल के लिए तो ये ज़्यादातर आसाम वेस्ट बंगाल के इलाके में ही जो है आपका पाया जाता है। इवन जो तराई रीजन है नेपाल का, वहाँ भी ये आपका पाया जाता है। ये डायर्नल भी है और नॉक्टोरल भी है, मतलब रात को भी निकलता है, दिन में और रात दोनों ही निकलता है, बट नॉक्टोरल के रूप में भी इसे कंसिडर आपका आ, किया आ, जाता है। Normally they leads a solitary life, ये ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। ये एलिफेंट से रिलेटेड अगर आप देखोगे तो ऐसा ही कुछ प्रश्न इन्होंने उन्नीस या बीस के अंदर पूछा था। तो यहाँ पे आप याद रखो सॉलिटरी लाइफ मतलब ये अकेले रहता है, तो झुंड में नहीं रहता है, बट कुछ केसेस में ये कई बार कई सारे इंडिविजुअल्स साथ मिलकर जो है रह आपका रहता है, बट जनरली जो इसका नेचर वो ये है कि सॉलिटरी लाइफ इसकी रहती है, मतलब अकेले आपका रहता है। They can be seen up to an altitude of 200 metre and each rhino need approximately 500 से 2000 स्क्वायर किलोमीटर तक के एरिया में रहता है। इनका जो लाइफ है लगभग 70 साल तक ये लोग जीते हैं। तो ये थोड़ा सा इस, एक तो नॉक्टोरल है ये याद रखना है, सॉलिटरी लाइफ है ये पॉइंट याद रखना है। फिर इसके जो एरियाज़ हैं जैसे एलुवियल प्लेन ग्रासलैंड्स हैं तराई के ब्रह्मपुत्र बेसिन में, यहाँ पे ये प्रेफर करते हैं। कई बार जो एक्टिविटीज़ है जैसे बाढ़ आ जाना या हमारे ह्यूमन इंटरफेरेंस की वजह से, ग्रेजिंग की वजह से, हंटिंग की वजह से, ऐसे बहुत सारे ट्रेड कॉरिडोर है, लो ब्रीडिंग रेट है, तो ये बहुत सारे बीमारियाँ बहुत सारी हैं। तो ये ऐसे बहुत सारे लेवल है जिस वजह से काफ़ी थ्रेट जो है वो फेस करना पड़ता है। Horn, tail, body part, urine, blood etcetera, ये नेशनल और इंटरनेशनल मार्केट में इसका काफ़ी डिमांड रहता है, इसलिए इसकी पोचिंग की जाती है, इसको मारा जाता है। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि देखो राइनोसोरस जो है वो Indian wild life protection act 1972 के शेड्यूल वन के अंदर है और वनरेबल कैटेगरी के अंदर आईयूसीएन के दो हज़ार बारह के उसमें एक बार लेटेस्ट वाली आप देख लेना, क्योंकि पीडीएफ बहुत पुराना है और इसी से कई प्रश्न भी बने हैं इनके, एंड अपेंडिक्स वन के अंदर साइट्स के अंदर आपका इंक्लूडेड है। अब देखो यहाँ पे आपको जो सबसे, क्योंकि इतना सारा पूरा तो कॉपी नहीं करना है, लेकिन आपको जो याद रखना है, जैसे एक पॉइंट तो यहाँ से ये वाला पॉइंट हमें याद रखना है, यहाँ से लेके आ, ये वाला रीज़न इंपॉर्टेंट है। दूसरा जो एक इंपॉर्टेंट है वो ये वाला पॉइंट आप लोग को नोट कर लें, मतलब ये तो ऑब्वियसली याद ही रखना है। दूसरा इसका ये वाला पॉइंट आपको याद रखना है, दिस वन, और ये इसकी सॉलिटरी लाइफ है, ये पॉइंट याद रखना। बाकी बाकी देखो स्किन का कलर कैसे है और ये सब चीज़ें तो ऐसा है कि वो आप इजीली आंसर कर सकते हो, मतलब क्योंकि आपने अगर देखा हुआ है, जैसे अगर आपने इस इमेज इमेज को थोड़ा सा इमेजिन कर रखा है तो ईजिली आप आंसर कर सकते हो। दूसरे ये भी याद रखना कि इसका जो हॉर्न होता है ये स्केलेटन का हिस्सा नहीं होता है, ये भी एक कुछ स्पेसिफिक पॉइंट्स है। अच्छा, क्योंकि इंडियन फॉरेस्ट सर्विस साथ में एग्जाम होता है ना, तो इसलिए ज़रूरी है जानना, इसलिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है इन सब फैक्ट्स के ऊपर। और हर साल तीन चार पाँच प्रश्न आ रहे हैं स्पीसीज से लेके डायरेक्ट इनडायरेक्ट तरीके से, तो अगर हम लोग चार प्रश्न आ रहे हैं उसमें दो से तीन प्रश्न कर लें और स्पीसीज का अगर हमें नॉलेज है तो अपने एलिमिनेशन तरीके से हम अपने आंसर तक रीच कर लें, तो वो बहुत आपको हेल्प करेगा। अब देख लेते हैं स्टेट बर्ड के बारे में, वाइट Winged Wood Duck की बात किया जाए तो ये साइंटिफिक नेम याद नहीं रखना, इसे दियो हंस भी बोला आपका जाता है। अब ये बर्ड आप एक बार देख लो, पानी में प्रेजेंट है तो जैसे इसका ऊपरी हिस्सा ऐसा वाइट सा होता है, ऐसे इसकी चोंच सी निकली होती है, ये जो है बीक जिसे शब्द जो है वो इस्तेमाल आपका होता है। फिर ये पंख है आपके, ये कुछ ऐसे ब्राउनिश कलर के होते हैं, पानी में ये प्रेजेंट रहती है। तो ये एक इमेजिनेशन आपके मन के अंदर होना चाहिए कि ये वाइट Winged Wood Duck का है, और हम क्योंकि असम की डिस्कशन कर रहे हैं तो उस वजह से आपको याद रखना। अभी लार्जेस्ट स्पीसीज है, it is a largest duck species, one of the largest duck species, ये फैक्ट आपको याद रखना है। अब देखो इसकी लेंथ कितनी होती है, विंग की कितना स्पैन होता है, तो उतना तो याद नहीं रखना, बट जो मेल है उसका जो कंपेरेटिवली वेट आपका ज़्यादा होता है when you compare it with female. और सबसे इंपॉर्टेंट जो इसका फीचर है एडल्ट बर्ड्स के अंदर, ये इसकी डार्क बॉडी <clears throat> जो है वो है इसका डार्क, जो डार्क बॉडी है। जैसे अगर आप देखोगे ना तो ये डार्क सा जो स्ट्रक्चर है ये इसको बहुत यूनिक आपको बना दे, बना देता है। और इसमें वाइटिश हेड है, जैसे ये वाइटिश है, और शरीर जो है इसका डार्क थोड़ा सा रहता है। मोस्टली जो मेल्स होते हैं वो dull yellowish bill, blackish mottling on head, upper neck, ये वाइटर, तो मतलब मेल्स का थोड़ा सा डिफर करता है। मतलब इसमें आप कह सकते हैं कि सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म भी देखने को मिलता है। अब देखो एकदम बहुत डिटेल में नहीं कि इसके एज में इतना होता है, ये इतना याद नहीं रहेगा, बस ये याद रखना कि जो फीमेल्स हैं दे आर स्मॉलर और they are usually have more densely head and upper neck अगर देखा जाए। डिस्ट्रीब्यूशन नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट जो है देश का, खासतौर से ईस्टर्न आसाम और जो अरुणाचल प्रदेश है वहाँ पे है। एंड ये क्या है, they feed only at night. Diet में इसमें सीड्स और ये सब, क्योंकि बर्ड है पानी में रह रही है तो ये सब चीज़ें खाएगी, तो आप इजीली कंक्लूड कर you can easily conclude it. Inhabits जो है, जो भी जैसे मान लो पॉन्ड टाइप है, तालाब टाइप है या वेटलैंड है, यहाँ पे ये लोग मतलब ये बर्ड आपकी पाई जाती है। जो दलदली थोड़ा सा इलाका है वहाँ पे पाई जा आपका पाई जाती है। एंड ट्री होल्स में ये अपना सर्वाइव करती है, ये आपका रहती है। जैसे मान लो थोड़ा सा पेड़ पौधे हैं तालाब के बगल में और उसमें जो अपना ये जगह रखती है और वहीं पे ये प्रेजेंट आपकी आपकी रहती है। जैसे टी ट्री होल्स की अगर बात किया जाए। अब हैबिटेट का इसका भी लॉस हो रहा है जैसे जैसे क्योंकि हर एक जीव का हैबिटेट का लॉस होने की वजह से उनकी पॉपुलेशन भी रिड्यूस आपका हो रहा है। एंड ये भी याद रखना की प्रोटेक्टेड जो एरिया है वाइट विंग डक के लिए वो डिब्रू सैखोवा नेशनल पार्क, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Dehing Patkai wild life sanctuary, Nameri national park और नामदफा नेशनल पार्क, जो कि आसाम और अरुणाचल प्रदेश में सारे है, जैसे ये आसाम के अंदर, बाकी आई थिंक सारे अरुणाचल प्रदेश के अंदर है। सो ये प्रोटेक्टेड है Indian wild life protection act 1972 के तहत, शेड्यूल वन के अंदर आती है। एंडेंजर्ड के अंदर आ, है ना, categorize as endangered in IUCN red list and it is also listed in appendix one CITES category के अंदर भी आपका है। तो देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये वाला सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, ये जो पार्ट है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान में रखना है कि, कि किस किस नेशनल पार्क है। जैसे अगर आप देखोगे तो इन्होंने एक स्पीसीज़ का नाम लेके और पूछा था कि ये किस रीजन में और किस नेशनल पार्क में ज़्यादा फेमस है। तो ये क्योंकि ये जो डक है वो इनके से रिलेटेड है, तो कोई प्रश्न अगर आपके लिए फ्रेम हो जाए तो आप इजीली आंसर कर सकते हो। जैसा मैंने आपको बोला कि क्योंकि इंडियन फॉरेस्ट सर्विस आपका साथ में ही होता है तो इसलिए ज़रूरी है सबके बारे में जानना। नेक्स्ट देखते हैं बिहार के अंदर, तो बिहार में गौर, गौर याद रखना है, इसका स्टेट एनिमल गौर है। अब गौर का भी आप ये याद रखना, ये बड़ा सा ये है आपका। And largest among all wild bovine consider किया जाता है। अब इसमें देखो इसका पूरा जो है एक्सप्लेनेशन दे रखा है। अब एक्सप्लेनेशन आँख कैसी होती है, है शरीर कैसा होता है, तो अब इसको मैं, आप इसको लिखो ना, बट ये, ये जो ये जो इसका इमेज है ना, इसको याद रखना कि यहाँ पे इस टाइप से है, ये है, इस सींग इस तरीके से होते हैं, और कॉन्ट्रास्टिंग जो लेग्स में कलर आप देख सकते हो, वाइटिश होता है, ऊपर आपका ब्लैकिश जो है वो कलर आपका होता है। लेकिन जो मेल है, male bears strong curved horn, मे जो आपकी मेल होता है उसका हॉर्न जो सींग है वो स्ट्रॉन्ग होता है। जो फीमेल है वह स्मॉलर हॉर्न, ये थोड़ा सा याद रखना। जैसे मेल और फीमेल में जो स्ट्रक्चरल थोड़ा सा डिफरेंस है उनके बॉडी में जो है वो थोड़ा सा जो अंतर है वो हमको पता होना चाहिए। बाकी चीज़ें आप इजीली कंक्लूड कर सकते हो, मतलब एकदम पूरा का पूरा नहीं, बस अगर आपको इमेज थोड़ा सा क्लियर है माइंड के अंदर तो आप बाकी चीज़ें इजीली कंक्लूड कर सकते हो। अब ये देखो, ये तो बहुत मुश्किल होगा कितना किलो का होता है, कितने हाइट होती है। बाकी आप इसको पॉज करके स्क्रीनशॉट लेके अगर रीड करना चाहते हो तो रीड कर लो, ठीक है, ये ध्यान रखना। डिस्ट्रीब्यूशन देखा जाए तो साउथ, सदर्न, सेंट्रल, ईस्टर्न और नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट में आपका रहता है। एंड हैबिटेट, हैबिट और हैबिटेट की बात करें तो मेनली लगभग 200 मीटर, 2000 मीटर एंड ये मतलब एल्टीट्यूड ऑफ इवन 2000 है। और गुड ग्रेजर मतलब ये घास खाता है, गुड है ना। And they are living on hill slopes, जो आपका हिल स्लोप्स में प्रेजेंट होते हैं, जो पहाड़ है, पहाड़ का जो स्लोप है वहाँ पे ये पाए आपके जाते हैं। डेंस ट्रॉपिकल फॉरेस्ट में ओपन जो ग्रासलैंड्स होते हैं वहाँ पे प्रेजेंट आपके होते हैं। मेनली ये ग्रास और लीव्स खाते हैं। एंड मेनली ये like they are noticed from late evening से लेकर अर्ली मॉर्निंग तक ये अपना रहते हैं, मतलब रात भर ये अपना जो भी एक्टिविटी है वो आपके uh, करते हैं। Gaur plays important role in nature ecosystem by checking the overgrowth of various type of grasses and return the nutritive material to the forest through faecal matter. तो ये देखो, ये इंटरेस्टिंग चीज़ है, जैसे जो घास है वो बहुत ज़्यादा ना फैल जाए तो खाना खाने के बाद जो भी उनका वेस्ट मटेरियल रहता है तो वही न्यूट्रिशन दोबारा से, क्योंकि उसी जंगल में खा रहे हैं, उसी जंगल में फीकल जो उनका वेस्ट मटेरियल है वो भी उसी जंगल में ही जा रहा है, तो ऐसी स्थिति में वो जब जाएगा मिट्टी से मिलेगा तो अपनी जो न्यूट्रिशन है वो दोबारा से सॉइल में ऐड ऑन हो जाता है। तो बुल लीड्स सॉलिटरी लाइफ, जो बुल है मेल है तो वो अकेला आपका रहता है, फिर उसके बाद फाइट होती है फीमेल के लिए, फिर इनका ग्रुप बनता है, इस टाइप से रहता है। थ्रेट की बात करें तो ये इनका हैबिटेशन काफ़ी अभी अफेक्ट भी हुआ है, पोचिंग हो रही है डिजीज़ की वजह से, ट्रेड हंटिंग, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, ह्यूमन इंटरफेरेंस, ये सब हैं। लोकल मार्केट में भी इसका जो डिमांड है मीट, हॉर्न और इन सब का। और इसका प्रोटेक्शन भी देखा जाए तो ये भी शेड्यूल वन के अंदर, शेड्यूल वन जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट का ये हाईएस्ट लेवल का प्रोटेक्शन इसमें है। एंड ये वनरेबल कैटेगरी के अंदर रखा गया इसको। और ये अपेंडिक्स वन ऑफ साइट्स है। तो साइट्स आप सभी को पता होगा कि साइट्स बेसिकली एक इंटरनेशनल कन्वेंशन है जिसके माध्यम से जो ट्रेड है एंडेंजर्ड स्पीसीज में उसको रोकने का कार्य जो है वो किया जाता है। स्टेट बर्ड देखा जाए पैराकीट, पैराकीट है तो यहाँ पे आ, ये आपका देख सकते हैं स्टेट बर्ड जो पैरा पैराकीट जिसे हम कह रहे हैं तो इसे कहा जाता है मोस्ट इंटेलिजेंट बर्ड है। एंड ये इवन तोता जिसे हम शब्द यूज़ करते हैं, ये लोग आ, तो जैसे इंसानों की भी आवाज़ आपके निकाल सकते हैं। तो इसकी भी थोड़ी सी इमेज आप थोड़ा सा देखना। They have a strong and stout hooked beak, beak जो चोंच बोलते हैं जिसको, वो है। उनका जो टंग है थिक होता है, थिक टंग जो है रहता है। कई बार क्या होता है कि ये भी पॉसिबिलिटी है कि मतलब एक दो प्रश्न देखने को मिले हैं जिसमें ये लोग फीचर्स बता देते हैं और बोलते हैं ये कौन सी स्पीसीज़ है। ये भी कई बार अभी देखने को हाल फिलहाल ऐसे क्वेश्चंस भी देखने को मिल रहे हैं। तो इसलिए आप चाहो तो इनको रीड कर सकते हो, पॉज करके रीड कर सकते हो, आपके ऊपर है। बट अभी जो मुझे लग रहा है कि क्या क्या चीज़ें करनी चाहिए इंपॉर्टेंट, वो मैं आप लोग को बता रहा हूँ। Most parrot with same exceptions exhibit sexual dimorphism, मतलब मतलब इनमें भी थोड़ा मेल फीमेल में थोड़ा बहुत अंतर आपका होता है। Parrots all along from Punjab से हिमालय रीजन से भाबर तराई रीजन है, गंगेटिक प्लेन, आसाम, नागालैंड, मणिपुर, गुजरात, मतलब हर जगह ही पैरेट तो मिल जाता है। बट आजकल तो देखो देखने को नहीं मिलता, सच बताया जाए। आपके एरिया में होता हो तो आप बताना। हैबिटेट, हैबिट और हैबिटेट की बात करें तो ये भी सीड, नट्स, फ्रूट्स और ये सब खाता है। और कुछ जो है they sometime eat animals and carrions, they are regarded most abundant and destructive bird pest, क्योंकि खेतों में अब तो नहीं बट पहले हज़ारों में खेतों में ये लोग चले जाते थे और पूरा का पूरा खेत साफ कर देते थे, ऐसा माना जाता था। बट अब तो देखने को ही नहीं मिलते हैं बड़ी, क्योंकि नंबर बहुत रिड्यूस हो गए हैं। All parrot nest in tree hollows, जो आपके पेड़ होते हैं, पेड़ में जो जगह है वहीं पे ही अपना जो नेस्ट है वो बनाते हैं। ले वाइट एग्स एंड उसी से फिर जो यंग वन निकलते हैं। ब्रीडिंग सीजन जनरली आपका दिसंबर से अप्रैल इनका होता है। एंड इसको पकड़ा जाता है, ट्रेड किया जाता है, हंटिंग इनकी की जाती है। एंड ये because habitat and competition from invasive species, ये भी बड़ा फैक्टर हो गया। जैसे दूसरी जो बर्ड्स हैं वो इसकी जगह रहने लग गई हैं तो वो वहाँ से जाने लग गए, और जहाँ पे इनकी पॉपुलेशन कम होगी तो दूसरी स्पीसीज इनको रिप्लेस आपकी आ, आपकी कर रही। कई सारी जो स्पीसीज है पैराकीट की वो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के तहत आपकी प्रोटेक्टेड है। तो ये कुछ चीज़ें हैं, ये मैंने आपको स्पीसीज करा दी। तो ये स्पीसीज वाला कंटेंट मैं आपको अभी ख़त्म कराऊंगा क्योंकि बहुत ज़्यादा कंटेंट है इसमें। तो एटलीस्ट वीक में हम लोग दो लेक्चर, दो तीन लेक्चर लेके अगर कर लेंगे तो ये स्पीसीज आपकी कवर हो जाएंगी। तो आप कभी की भी तैयारी करोगे तो ये आपके लिए बहुत बहुत हेल्पफुल रहेगा। ये आप चीज़ जानते भी हैं because species पे प्रश्न तीन तीन चार चार पाँच पाँच प्रश्न आ रहे हैं, और अगर इतना आ रहा है तो इसमें आप कोई सब्जेक्ट भी बहुत डिटेल में पढ़ते हो तो उस सब्जेक्ट में भी आपको आप कह सकते हो कि प्रश्न आपको एक दस ग्यारह प्रश्न ही मिलते हैं। तो यहाँ पे एक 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 टॉपिक से अगर इतने प्रश्न बन रहे हैं तो हमको कर लेना चाहिए अच्छे तरीके से, और मैं इसको करवा दूंगा। आपका काम कुछ नहीं है, आप बढ़िया नोट करते रहें। और अगर आप इस साल की तैयारी कर रहे हो तो पहली चीज़, अगर कोई क्वेरी है तो आप मुझे इस नंबर पे रीच कर सकते हैं। इसके अलावा करंट अफेयर का कोर्स जो है वो आपका चल रहा है, मतलब नौ तारीख, दस दिसंबर, दस फरवरी से सॉरी आपका क्लास शेड्यूल्ड है आपकी। और ये कोर्स बहुत इंपॉर्टेंट है, अभी ट्वेंटी परसेंट ऑफ है, तो ट्वेंटी परसेंट जो ऑफ है थर्टी फर्स्ट तक आपका रहेगा, मतलब आज है उसका थर्टी फर्स्ट के बाद आपका टेन परसेंट का ऑफ रहेगा। तो आपको इसको ज्वाइन कर लेना है Saurabh Pandey U P S C dot com पे जाके, और कोर्स आपको दिखेगा वहाँ पे टेन परसेंट आप करके और ज्वाइन कर लेना। बहुत बहुत ज़रूरी कोर्स है, लेकिन अगर आप चौबीस की तैयारी करेंगे तभी आपको ज्वाइन करना। इसके अलावा आप टेस्ट सीरीज़ भी चाहो तो ज्वाइन कर सकते हो। पंद्रह टेस्ट हमारे हो गए हैं और सोलहवां टेस्ट आपका इस संडे को शेड्यूल्ड होगा, रात को नौ बजे आपका संडे को शेड्यूल्ड टेस्ट रहेगा। तो आप लोग थोड़ा सा ध्यान रखें prelims से रिलेटेड ये जो चीज़ें हैं इनको थोड़ा सा आप करें। और इसमें जैसे मैं अभी सारे सब्जेक्ट का कंटेंट आपके लिए कवर कर दूंगा, सारे सब्जेक्ट के कंटेंट इसमें पॉलिटी, इकोनॉमी, ज्योग्राफी और सारी चीज़ें आपको कवर मिलेगी, तो बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है। तो Saurabh Pandey C S E app या Saurabh Pandey U P S C dot com website पर जाके आप लोग अपना इसको ज्वाइन कर सकते हैं। ये वेबसाइट आप जाओगे तो यहाँ पे और भी फ्री कंटेंट भी उसको भी आप एक्सप्लोर कर सकते हैं और इसे आपको डाउनलोड करके और इस इन कोर्सेज से जुड़ सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। I hope ये सेशन आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। और ये आपका टेलीग्राम चैनल से ज़रूर से जुड़ना है, सबका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, तो आपको और इधर उधर जाने का ज़रूरत नहीं है, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चीज़ें आपको अवेलेबल है। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन के अंदर। Thank you everyone, thank you. Session को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।